आज का हमारा ये पूरा क्रिशी निवेश जैविक किसान बेला आयमजित किया गया है शेत्र के कोने कोने से चल कर यहां पर उपस्तित मेरे सभी जागूद किसान भाईयों और बहनों और हमारे मिडिया के साथ यह आप सभी का आज के इस अवसर पर मैं बहुत बहुत अभी जंदन करना चाहती है आप जानते हैं कि पूरे देश में वर्षा के पैटर्ण में एक परिवर्टन आया है और इससे जो हमारी खेती बाड़ी का कारह है वो काफी हद तक प्रभावित हुआ है भारत सरकार ने भी इसका इन आकिलन किया है पूरे देश बर में कौन से ऐसे प्रभावित शेत्र है और उनके लिए विशेश उपाय किये जा रहे है हमारा देश खात्यान में आत्म निर्भर है गेहू जावल यह हम बड़ी मात्रा में पैदा करते हैं पहले चीन में सबसे जादा आबादी हुआ करती थी लेकिन आज दुनिया की सबसे वड़ी आबादी भारत में है चीन भी हमने पिछाड़ दिया तो ऐसी वड़ती हुई आबादी के साथ दलहन की तिलहन की यानि दार की और खाद तेलों की मात भी बड़ी है जिसकी आपूर्टी करने की आवशक्ता है लेकिन दलहन और तिलहन के शेत्र में अभी भी हमारा देश खाद्यान की तरे आपको दिलवर नहीं हुआ है दलहन तिलहन को पानी की भी कम आवशक्ता होती है सरकार व्यापत स्तर पे प्रयास कर रही है आज के इस कारिकराओं पे जो आपको मिनी बीज के उपलग्द कराया जा रहा है वो उसी दिशा में उठाया गया एक कमन है यदि मैं अपने जिले की बात करूँ तो जन्तक मिक्जापुर के लिए हमी वर्ष दो हजार तेइस चौविस का जो आच्छादन लक्ष है वो है कुल 1,93,244 हेक्टेर इसमें गेहु का 1,43,489 हेक्टेर है गलहन का 37,705 हेक्टेर है और तिलहन का 10,653 हेक्टेर है ये हमने आच्छादन का लक्ष निभारे किया है और हमारे क्विशी विशेशर के अनेक वेज्यानी कहाँ पर उपस्तित है जिनके वक्तव्यों को भी आपने अभी सुना भी है आगे भी सुनेंगे वो भी आपको बता रहे हैं कि यदि हमें दलहन या तिलहन का छित्वफल का विस्तार करना है तो उसके लिए हमारे समय पर दुआई का महत पर है जैवी खेती के लिए और प्राकति खेती के लिए निरंतर हमारा आगरे है क्योंकि आज की जीवन शेली है एक भागता दोडता हम लोगों का जीवत का सुरूप हो गया है और हमारी मिट्टी में हम इतने रसायनों का उप्योग कर रहे है कि उसके कारण हमारी मिट्टी के कोशक तत्वभी नश्ट हो गया है जो हमें खाने पीने की वस्तुए मिल रही है जो उपाद हमें मिल रहा है वो हमारे लिए स्वास्तवर्दत भी नहीं है और इस कारण बहुत सारे गंभीर रोग हो रहे ही मैं शेत्र में रोज निकलती हूँ कई परिवारों के बीच जाती हूँ और मैं बड़े दुख के साथ कह रहे हूँ कि मेरे अपने जन्वरते मैंने देखा है कैंसर जैसे गंभीर रोग से बहुत सारे लोगों की असमियत मौत हो रही है ये एक उधारण है ऐसी नजाने कितनी गंभीर विमारियां हैं गंभीर रोग हैं जिनसे हम गरस्त हो रहे हैं अपनी खराब जीवन शेली के कारण और जो हमारा खान पान दूशिक हो चुका है उसके कारण इसलिए जो हमारी प्राचीन पर्देतियां थी जब हमारे पास रसायली गुर्वरक नहीं हुआ करता था जब हम प्राकरतिक खार का उप्योग करते थे जब हम जैविक उर्वरक का उप्योग करते थे खेती के जैविक तोर तरीकों का हम उप्योग करते थे तो हमारा अपना शरीर भी स्वस्त रहता था, हमारी मिट्टी भी स्वस्त रहती थी, आज मिट्टी ही प्रदूशित नहीं है, जल भी प्रदूशित है, वायू भी प्रदूशित है, तो कहीं न कहीं उसी मिट्टी, जल, वायू के बीच में हम सासे ले रहे हैं, हम अपना जी हम मिटी के बोशक नगो को भी बनागर रख सके, मिटी के शरण को भी रख सके.